प्लस वन हिंदी आज हम करेंगे विज्ञापन युग निबंध बाईसवां। विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट का युग। मोहन राकेश द्वारा लिखित विज्ञापन युग कि आज का युग विज्ञापन का एडवर्टाइजमेंट का। जिस चीज़ का विज्ञापन आ जाता है, वो चीज़ को हम ज़्यादा खरीदते हैं। ये व्यंग्य परक है कि हम पर ही व्यंग्य किसा कसा कसा किया है, कटाक्ष जिसे कहते हैं किया गया है। जिसमें लेखक ने विज्ञापन कला के विकसित होने पर उसे सिर दर्द का कारण भी बताया। पड़ोसियों की कृपा से उसे दिन रात गजनों गज़लों, भजनों के साथ चाय, तेल, सिर दर्द की टिक्कियों के विज्ञापन सुनने पड़ते हैं। यह विज्ञापन लेखक के दिलो दिमाग पर सदा छाए रहते। परिणाम यह हुआ कि लेखक के लिए गज़ल गज़ल न रहकर किसी चीज़ का विज्ञापन बन गई। लेखक को लगता हर चीज़ का विज्ञापन बनकर रह गया। अजंता एलोरा की मूर्तियों का केश विन्यास लेखक को एक तेल की शीशी की याद दिलाता है। इसी तरह मूर्तियों की आँखें, उनका समूचा कलेवर किसी न किसी कंपनी का विज्ञापन बनकर रह गया कि मशहूरी, कि उसे अट्रैक्ट करने के लिए हम किसी को भी नहीं छोड़ते। लेखक कहते हैं, देश के जितने भी मंदिर, पुराने किले, स्मारक आदि हैं, सब पर्यटन व्यवसाय को प्रोत्साहन देने के लिए एक विशेष ब्रांड के सीमेंट की मजबूती को व्यक्त करने के प्रतीक बन गए। इसी तरह सफ़ेद रंग के शहद का विज्ञापन, सेब के मुरब्बे का विज्ञापन हो सकता है। लेखक का मत है कि विज्ञापन किसी भी चीज़ का हो सकता है। हम जहाँ भी रहें विज्ञापनों की लपेट से नहीं बच सकते कि विज्ञापन हर चीज़ का आजकल विज्ञापन ही चल रहा है। लेखक का मत है, विज्ञापन कला ने आज इतनी उन्नति कर ली है कि उससे डर है कि आने वाले समय में शिक्षा, विज्ञान, संस्कृति, साहित्य का प्रयोग विज्ञापन कला बनकर ही न रह जाए। लेखक कहते हैं, अभी तक बहुत सारे क्षेत्र हैं जिनका विज्ञापन के लिए प्रयोग नहीं किया, जैसे दवा की शीशियों में मक्खन के डिब्बों के विज्ञापन होने चाहिए, कंबलों और दुशालों में चाय कोको के विज्ञापन। उसी प्रकार अस्पताल की दीवारों पर वैवाहिक विज्ञापन लगाए जा सकते हैं। ये तो भविष्य की बात है, पर आज की स्थिति यह है कि हर चीज़ विज्ञापन ही विज्ञापन है। लेखक को चाय देने वाला लड़का भी क्लोरोफिल मुस्कुरान मुस्कुराहट मुस्कुरा रहा है होता है। जब लेखक को स्त्री के कंठ की मधुर आवाज़ का विज्ञापन सुनना पड़ता है तो लीवर ठीक रखने के लिए लीवर इमल्शन लीजिए। लेखक को अपने सामने आने वाला हर चेहरा किसी न किसी विज्ञापन के रूप में ही नज़र आ जाता है। ठीक है जी, आज यही आपने करनी है विज्ञापन युग निबंध भाग मोहन राकेश द्वारा लिखित कि हर चीज़ आजकल विज्ञापन बनकर रह गई है। ठीक है जी, थैंक यू.